500 साल बाद बन रहा इन राशियों की गोचर कुंडली में कुलदीपक राजयोग 2024 में मिलेगा अपार पैसा और पद प्रतिष्ठा। गुरु ग्रह कुलदीपक राजयोग बनाने जा रहे हैं, जिससे साल 2024 की शुरुआत में कुछ राशियों का भाग चमकेगा। वैदिक ज्योतिष के अनुसार ग्रह समय समय पर राशि परिवर्तन करके शुभ और अशुभ योग का निर्माण करते हैं, जिसका प्रभाव मानव जीवन और पृथ्वी पर देखने को मिलता है। आपको बता दें कि देवता के गुरु बृहस्पति ने मेष राशि में गोचर कर लिया है। साथ ही वह 31 दिसंबर को मार्गी होने जा रहे हैं। ऐसे में गुरु मेष में रहकर कुलदीपक राजयोग का निर्माण कर रहे हैं। इस राजयोग का प्रभाव सभी राशियों के जातकों पर देखने को मिलेगा।
कुलदीपक राजयोग का निर्माण मेष राशि, कर्क राशि एवं सिंह राशि पर हो रहा है। मेष राशि के जातकों को कुलदीपक राजयोग के माध्यम से अगर शारीरिक कुछ कष्ट है तो उस कष्ट की निवृत्ति होगी और कुछ जातक ऐसे होते हैं जो उदासीन होते हैं तो इसी योग के आने से उनके जीवन में प्रसन्नता की प्राप्ति होगी, वह चैतन्य होंगे और अपने कर्म के प्रति निश्चित ही रूप से लग्न से कर्म को करने लगेंगे। कर्क राशि के जातक जो हैं, उनको श्री संपन्नता की प्राप्ति होगी और सिंह राशि के जो जातक हैं, वह कुलदीपक राजयोग में मित्र राशि का योग है तो निश्चित ही रूप से वह जिस कार्य को कर रहे हैं, उस कार्य में उन्हें शीघ्र सफलता प्राप्त होगी और भगवान की कृपा से नई नई ऊर्जा का उनके जीवन में संचार होगा और विशेष रूप से यह योग हमारे द्वारा कुछ ऐसा कार्य करा देता है जह जो कार्य हमारा अनेकानेक वर्षों तक नाम को अक्षुण्ण रखता है। कुछ लोग वो कार्य करते हैं जिसको कुछ ही दिन में लोग भूल जाते हैं, पर यह इसमें बड़ा ही दिव्य शब्द लगा हुआ है कि कुल दीपक राजयोग, है ना? तो कुल का भी नाम रोशन करते हैं और जिस प्रकार से दीपक के प्रज्वलन होने पर, प्रज्वलित होने पर अंधकार नष्ट हो जाता है, जीवन में प्रकाश की प्राप्ति होती है, तो ये जातक जो है सिंह राशि के जातक, इनका स्वामी सूर्य होता है। सूर्य के उदय होने पर जिस प्रकार अंधकार नष्ट हो जाता है, हमें प्रकाश की प्राप्ति होती है, ऐसे ही ये जातक कुछ ऐसा कार्य कर जाएंगे इस योग में कि उनका नाम अक्षुण्ण हो जाएगा, अक्षय हो जाएगा। अनेक अनेक वर्षों तक उनका परिवार भी उस कार्य के लिए उनकी प्रसन्नता करता रहेगा। ओम।